ये वीडियो के एंड तक मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं वो एक etf जो इंडिया में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के पर्सपेक्टिव से बेस्ट है। अगर आपने ये etf में एक साल पहले इन्वेस्ट किया होता तो 79% रिटर्न बनता। सिर्फ इतना ही नहीं, 10 साल वाले यानी कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स जो इन्वेस्टेड होते इसमें, उन्होंने मोर और लेस एनुअलाइज्ड एवरेज रिटर्न जो बनता उनका वो डबल डिजिट में होता। इसका क्या फायदा है पता है? इन्फ्लेशन को आप कंसिस्टेंटली अगर डबल डिजिट में आपका पोर्टफोलियो रिटर्न दे रहा है तो इन्फ्लेशन को आप रेगुलरली बीट कर सकते हो, और एज ए इन्वेस्टर ये हमारा सबसे बड़ा एम होना चाहिए। तो अब बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। ETFs या एक्सचेंज ट्रेडेड फंड एक बेहतरीन ऑप्शन है पैसिव इन्वेस्टर्स के लिए। पैसिव से मेरा ये मतलब है कि अगर आप बिजनेस पर्सन हो या वर्किंग प्रोफेशनल हो, आपकी नौकरी है या इवन हाउसवाइफ हो, तो आपको स्टॉक्स ट्रैक करने के लिए रेगुलर उतना टाइम नहीं मिलता होगा। और पैसिव इन्वेस्टर वो होता है जो एक एसेट में डालता है और थोड़े अच्छे टाइम के लिए इन्वेस्टेड होता है। मतलब आपको etf को एकदम ऐसे रेगुलरली ट्रैक करने की जरूरत नहीं है। ETFs के एक अंडरलाइंग asset class होते हैं जैसे कि गोल्ड, डेट। पर आज जो अंडरलाइंग एसेट हम ट्रैक करने वाले हैं वो इंडेक्स etf है, मतलब Sensex या Nifty. अब Sensex और Nifty के हम सारे स्टॉक्स तो खरीद नहीं सकते, इसीलिए हम वो etf आइडेंटिफाई करेंगे जो Sensex या Nifty का रिटर्न जो होने आने वाले टाइम में होने वाला है उसको रेप्लिकेट करेगा। और अगर आप इंडिया की ग्रोथ स्टोरी में मानते हो कि आने वाले टाइम में Nifty और Sensex ऊपर ही जाने वाले हैं, तो ETFs are one of the best options that you can look at. In fact ETF इतने पॉपुलर हो रहे हैं कि इन्वेस्टर्स एक डेडिकेटेड एलोकेशन ही दे रहे हैं etf को अपने पोर्टफोलियो में। इसीलिए आपको etf के बारे में जानकारी होना बहुत जरूरी है और आपको अपने कंसिडरेशन में ETFs को डेफिनेटली रखने चाहिए। ETFs को म्यूचुअल फंड और स्टॉक्स की तरह इवेल्युएट करने के भी कुछ क्राइटेरिया होते हैं, वो देखते हैं। तो सबसे पहले किसी भी etf का हिस्टोरिक डेटा या हिस्टोरिक परफॉर्मेंस और कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस होना बहुत जरूरी है। ये दो पैरामीटर लगा के मैंने आपके साथ पांच etf शेयर किए हैं। वो है Nippon India Nifty ETF BeES, ICICI Prudential Nifty ETF, HDFC Nifty 50 और LIC के Nifty 50 और LIC Sensex ETF। तो ये पांच पांच साल से ज्यादा मार्केट में है। In fact Nippon India ETF Nifty 20 तो 10 साल से भी ज्यादा है, इसीलिए मैंने उसको 5 पॉइंट दिए हैं, बाकी सारे को मैंने तीन तीन पॉइंट दिए हैं। तो यहाँ पे Nippon India Nifty ETF BeES stand out करता है। दूसरा पैरामीटर तो निप्पॉन का जो फंड है वो एज क्लोज चल रहा है, बाकी सारे में थोड़ा थोड़ा डिविएशन है बट वो उतना मेजर नहीं है। ये मोर और लेस जो अंडरलाइंग एसेट होता है ना, इनके क्लोज ही चलते हैं। बट स्टिल मैं ये बेनिफिट ऑफ द डाउट यहाँ पे देना चाहूंगा Nippon India Nifty BeES को, और उसको सिर्फ एक पॉइंट, बाकी सारों को यहाँ पे कोई पॉइंट नहीं। तो यहाँ पे भी मार्जिनली सिर्फ Nifty BeES स्टैंड आउट करता है। चलिए दोस्तों अब रिजल्ट्स की बात करते हैं, पर वो शेयर करने से पहले एक छोटा सा डिस्क्लेमर। ये वीडियो या एनालिसिस किसी भी तरह का रिकमेंडेशन या एडवाइस नहीं है, so please consult your financial advisor before any investment decisions. ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए है। साथ ही बहुत रिसेंटली अगर आप Passive Investing में मानते हो या Passive Investing की और स्ट्रेटेजीज देखना चाहते हो तो हमने वो top 3 dividend paying stocks कौन से है उस पे वीडियो बनाया है, वो जरूर देखिए, आपको पसंद आएगा। अब अगर मैं top etf की बात करूं Index वाले, तो उसके रिजल्ट का आपको मोर और लेस अंदाजा तो लग ही गया होगा। Nippon India Nifty BeES clearly stand out करता है और फर्स्ट आता है 21 पॉइंट के साथ। ICICI Prudential Nifty ETF is second with 16 points. HDFC Nifty 50 ETF is third with 14 points. LIC के जो दोनों ETF है Nifty 50 और Sensex के are fourth and fifth respectively. यहाँ पे Nippon India ETF Nifty BeES clearly stand out करता है overall trading volumes, return, history, AUM, ये सबके पर्सपेक्टिव से, तो इस पे आप डेफिनेटली नजर रख सकते हो if you are looking for an opportunity to invest in ETF. Hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो हमारे चैनल के साथ जरूर बने रहिए और दोस्तों अगले वीडियो तक फिर मिलते हैं।